तो हमारे साथ आज बहुत सारे बच्चे भी जुड़े हुए हैं। तो आपका अपना बचपन बागेश्वर और नैनीताल में बीता, तो किस किस्म की को करिकुलर एक्टिविटीज आपने करी जो कि अब आपको प्रोफेशन में बहुत काम आ रही हैं? और मेरे पूछने का मकसद ये भी है क्योंकि हम ना एक नंबरों की अंधी दौड़ में लगे रहते हैं कि नंबर सबसे ज्यादा जरूरी है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मैं ये आपसे जानना चाहूंगा कि कितना नंबरों ने आपको, आपने कहा कि पढ़ाई जरूरी है, जैसा आपने बताया पहले कि ऐसा नहीं है कि बिना सोचे समझे ये इंडस्ट्री नहीं चलती है, तो पढ़ाई तो जरूरी है, पर नंबर है और, और हजारों चीजें हैं, education in a very wide sense कि को करिकुलर एक्टिविटीज वगैरह। तो आप क्या अपना कुछ अनुभव के साथ बताइए कि आपने बचपन में जितने हमारे साथ अभी दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चे हैं वो किस किस्म की और एक्टिविटीज कर सकते हैं अगर उनका रुझान वेदर टेलीविजन में है, सोशल मीडिया में है या फिल्म में है।
अ, जी बिल्कुल, अ, बचपन बागेश्वर में अ, बीता है। इवन प्राथमिक विद्यालय मैगड़ी स्टेट बागेश्वर में है, तो पांचवी तक की पढ़ाई तो वहाँ हुई। अ, तब तक तो ऐसा था कि अ, जैसे हर बच्चे का होता है कि अ, अगर किसी को आर्मी की ड्रेस में किसी को देख लिया तो मुझे आर्मी में जाना है। अ, स्कूल में कभी कोई डीएम या एसडीएम इस तरह के कोई अधिकारी अगर आ गए तो जी मुझे ये बनना है, या डॉक्टर के पास गए सब लोग उनको डॉक्टर साहब नमस्कार कह रहे हैं तो या डॉक्टर बनना है। तो या कहीं पे मतलब तब तो ये था कि जो अच्छा दिखा वो उस तरफ हम जाएंगे, जो मतलब ऐसा तब तय नहीं था, पांचवी तक कुछ भी तय नहीं था। पांचवी तक तो यही था कि जो अच्छा दिख रहा है उस तरफ हम, जैसे टीचर की अगर हम कई बार रिस्पेक्ट देखते थे तो फिर टीचर बनना है, ये सब चल रहा था। और इसमें हम जो होते हैं ना उसका बैकग्राउंड का भी बहुत हाथ होता है, हमारा इनिशियल हम जो भी सोचते हैं, क्योंकि बहुत नॉर्मल ऐसा बैकग्राउंड था और कि एक, एक ऐसे बैकग्राउंड से मैं आता हूँ जहाँ पर कि यही था कि यार आप कुछ भी करके ना एक सेटल, एक, एक जॉब वाला मामला करें।
जी।
आप दो तरह का माइंडसेट होता है, एक कि आप इंडिपेंडेंट, सेल्फ इंडिपेंडेंट, आपकी, आपकी अपीयरेंस है, आप अपनी बात कह पा रहे हैं, इस तरह का कॉन्फिडेंस क्रिएट कर पाना, ये एक परवरिश होती है। एक परवरिश होती है कि जहां तय है कि बेटा आप कुछ भी कर लो, आपके पास लास्ट में ऑप्शन यही है, या तो दौड़ लगा के पुलिस या आर्मी में भर्ती हो जाओ, या तो थोड़ा सा पढ़ लो बी एड एम एड ये सब चीजें करके फिर या तो टीचर बन जाओ, या तो आप अधिकारी बन जाओ, या तो आप इस तरह का, इस तरह के आ, मतलब सोच है।
जी।
तो उस वक्त पे क्या होता था कि अगेन हमारे साथ भी होता था कि नहीं जी आप ये सब चीज़ कीजिए। लेकिन जब मैं कक्षा छः में पहुँचा और वहाँ पर मैं उच्चतर माध्यमिक विद्यालय हाट कालिका मंदिर ये बिंदु खत्ता में पढ़ता है, तो मैं जब वहाँ पहुँचा और तो पहली बार स्टेज पे वहाँ पे गया, एक गाना गा रहा था, तो तो लगा कि नहीं ये ना थोड़ा सा कुछ अलग सी फीलिंग है, मतलब ये वो वाला नहीं है कि मैंने किसी को किसी की ड्रेस में देख लिया और फिर मैं ये बनना चाहता हूँ टाइप, ये थोड़ा सा कुछ अलग है। तो एक अच्छी बात जो मेरे साथ मैं आज कह सकता हूँ, उस वक्त मुझे नहीं पता था, आ, मुझे ऐसा लगता है कि स्टोरी टेलिंग अगर आप इस फील्ड में आना चाहते हैं तो आपका लिसनर अच्छा होना बहुत जरूरी है, आपको सुनना बहुत जरूरी है।
जी।
तो क्योंकि मैं बचपन से ही अब समझ में आता है ये बात, उस वक्त तो कुछ नहीं समझ में आता था।
जी।
उस वक्त सब लोग कहते भी थे कि हमेशा बुजुर्गों के बीच में चले जाता है। हमारे इवन जितने भी दोस्त भी होते तो हमसे बड़े लोग के बीच में, हम दादाजी को बहुत सुनते थे हम, आ, क्योंकि आ, अच्छा लगता था। जैसे अगर दादाजी कहीं पे बात कर रहे हैं कि टीचर ऐसे बनते हैं, तो भले मुझे बनना हो ना बनना हो, लेकिन अच्छा लगता था कि इस प्रोसेस को समझें, कैसे बनते होंगे, क्या पढ़ाई करते होंगे, क्या क्या होगा, कैसे तैयारी करते होंगे, फिर बनते कैसे होंगे, क्या किस तरह का होता होगा।
जी।
तो जो भी हमारे आसपास लोग थे, जो जिन जिनको कि उस गांव में मतलब थोड़ा सा अच्छा बोला जाता था कि यार ये ये पढ़ने में अच्छे हैं या ये फलां इस चीज में अच्छे हैं, तो वहां ना सुनने को बहुत लालायत रहता था हमेशा। चाहे किसी स्टेज पे जाऊं या <coughs> कहीं पे भी जाऊं तो लोगों को सुनना थोड़ा सा ये थोड़ा सा शौक है। और दूसरा ये था कि अखबार या कुछ भी चीज आ रहा है, इवन मतलब मैं तो अपने घर में इस चीज के लिए भी बताऊँ कि अगर किसी ने कोई चीज सामान अखबार में लपेट के मुझे कोई चीज भी दे दी तो एक बार मैं उठा के अखबार पढ़ना, कई बार अगर टाइम है तो वो अखबार वो चीज अगर खाने वाली है खा ली, उसके बाद अखबार पढ़ना शुरू हो गया। तो इस इतना तक घर में था कि यार तुम हो क्या, तुम तो बहुत ही अलग हो, मतलब ये ये क्या है, मामला क्या है। तो यहाँ से धीरे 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 ये हुआ, मतलब उस वक्त ये नहीं पता था कि ये लिसनिंग कितनी काम आ रही है, या मैं स्टोरी टेलर अगर कल के दिन अपने आप को कहूँ कि मैं स्टोरी टेलिंग फील्ड में जाऊंगा तो वहां ये मेरे लिए कितना अहम हो जाएगा, ये उस वक्त मुझे नहीं पता था। लेकिन गाए बगाए चाहे अनचाहे मैं वो सब करता रहा। जैसे कि कक्षा छह से ही मैं नाटक स्कूल में होते थे, तो आ, मैंने अपने स्कूल टाइम में काफी सारे नाटक किए हैं कक्षा छह में, जिनका राइटर भी मैं था, डायरेक्टर भी मैं था और मेन एक्टर भी मैं था। तो अपनी टोली चार पांच लोगों को, दोस्तों को लेके कि तू ये बनेगा, तू ये बनेगा, तू ये बनेगा और मैं ये बनूंगा। तो इस तरह के नाटक वाटक करना शुरू कर दिया। फिर कभी कभी स्कूल में निबंध या इस तरह की प्रतियोगिताएं होती थी कि कुछ लिखने की बात है, तो लिखने का बहुत शौक था।
तो आ, क्या होता था कि पढ़ाई में अगर आ, कहीं कहानी पढ़ने की बात आई, कहीं कुछ पढ़ने की बात आई, तो घंटों घंटों वो पढ़ सकता था। अगर कोई उपन्यास हमारे हाथ लग गया आ, और मुझे पता है कि छह घंटे सात घंटे भी लग रहे हैं, तो हम कंटिन्यूसली वो दे सकते थे। अब ये लेकिन ये सब कहाँ ले जा रहा है ये पता नहीं था, ये सब मुझे कहाँ ले जा रहा है, ये कुछ नहीं था कि जी एक्टिंग में ही जाना है या इस कास्टिंग में ही जाना है या इस फील्ड में ही जाना है, ऐसा तो ही नहीं था।
जी, जी। जी।
लेकिन अपने आप रुझान ऐसा बनता गया। ये रुझान की वजह से क्या हुआ कि कक्षा आठ तक तो पढ़ाई वढ़ाई मतलब ये सब चीजें चलती रही, और कुछ घर वालों के डर की वजह से, कुछ मार की वजह, मार की डर की वजह से कि अगर नहीं पढ़ूंगा तो मार पड़ेगी, फिर कुछ मतलब ये चीजों की वजह से पढ़ाई वढ़ाई चलती रही। लेकिन जब कक्षा आठ में मैंने देखा कि वहां तक तो जब कक्षा नौ में जाने की बारी आई तो वहां पे ये था कि क्योंकि आप पढ़ने में अच्छे हो, अपनी क्लास में आप फर्स्ट आए हो, तो ये था कि अभी आपको साइंस लेना है, इसमें कोई पूछने वाली बात नहीं है, क्योंकि आप पढ़ने में अच्छे हो तो आप साइंस लोगे, जो पढ़ने में अच्छा नहीं है वो आर्ट्स लेगा।
हम्म। जी।
साइंस क्यों लेना है नहीं पता, आर्ट्स क्यों लेना है वो नहीं पता, लेके क्या होगा वो नहीं पता, मैं क्यों कर रहा हूँ नहीं पता, क्योंकि सब कर रहे हैं इसलिए मैं भी कर रहा हूँ। तो ये कभी दिमाग में नहीं आया कि साइंस की तरफ मेरा रुझान नहीं है, लेकिन आर्ट में फर्स्ट आया था क्लास में, तो जाहिर सी बात है साइंस ही लेनी थी, साइंस ले ली। लेकिन मैंने एक चीज देखा कि जब नवीं से था तो पढ़ाई में धीरे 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 मतलब वो जो ये कहें कि जो परफॉर्मेंस या जो चीज मैं कक्षा आठ में दे पा रहा था वो नवीं या दसवीं में नहीं दे पा रहा था। ग्यारहवीं तक तो और कम होता गया, और हालात ये हो गए कि बारहवीं तक तो बारहवीं में मैं साइंस में ही पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ उसमें था, तो उस बारहवीं में फेल हो गया। जब ये फेल हो गया तो इस बीच में क्योंकि काफी सारी किताबें भी पढ़ता था, अखबार भी पढ़ता था, तमाम सारी चीजें होती थी, तो अब डर भी था घर में जाएंगे मार पड़ेगी, क्योंकि मामला थोड़ा सा स्ट्रिक्ट था। पापा आर्मी में थे, उस हैं अभी आर्मी रिटायर हैं। हमारे दादाजी क्योंकि उस गांव में थोड़ा सा अच्छे पढ़े लिखे लोगों में से थे, तो उनका काफी रुझान होता था कि पढ़ाई की तरफ, मतलब उनका इतना तक रुझान होता था कि अगर मेरा कोई पेपर है तो मैं पेपर जो भी लिख के आ रहा हूँ वो वापस आने के बाद हमारे दादाजी घर में वो पेपर पूरा पढ़ते थे और खुद फिर एक बार अपनी तैयारी के साथ फिर मेरे साथ बैठते थे, क्योंकि शायद उनका रुझान थोड़ा सा उस तरफ थोड़ा सा ज्यादा था।
जी, जी।
तो अब ये डर का माहौल भी था, तमाम सारी चीजें भी थी, लेकिन आ, मतलब वो डर ना इतना ज्यादा था कि ये तो पता पक्का पता था आज घर जाऊंगा फेल हुआ हूं तो मार तो पड़ने वाली है। लेकिन पता नहीं ऐसा क्या हुआ, आ, घर जाके आ, मुझे ये तो तय था पिटने ही वाला हूँ, लेकिन मैंने ये कहा कि मैं ना साइंस नहीं पढ़ना चाहता।
हम्म।
तो अब उनके लिए काफ़ी शॉकिंग था कि यार ये क्या? मतलब एक तो ये अभी तो फिर वो जो डांटने वाले मूड में थे उनका मूड चेंज हो गया। अब वो समझाने वाले मूड में आ गए कि बेटा देखो तुमने अब तक तो साइंस इससे पढ़ाई करी है और अचानक से तुम कह रहे हो मैं साइंस छोड़ के आर्ट्स में चला जाऊँ, तुम तो और फेल हो जाओगे वहाँ पे, तो पास ही नहीं हो पाओगे। मैं कहा नहीं नहीं पास में हो जाऊँगा। तो कैसे हो जाओगे जो तुमने अब तक पढ़ा है और अचानक से तुम आर्ट्स में जा रहे हो?
हम्म।
क्योंकि मैंने इतना भी तय कर लिया था कि अब मुझे जो भी पास होना है ना वो घर वालों के लिए, मतलब एक वो ना कि मिनिमम ग्रेजुएशन तो होनी चाहिए वाला जो चक्कर है, तो पास तो क्यों होना है ये तय कर लिया था कि मुझे नहीं है अब, क्योंकि पढ़ने कहानियाँ और इन सब चीजों में इतना रुझान चला गया था कि पास तो हो जाएँगे इतना तो पता था। तो उसके बाद काफी समझाया उन्होंने, जब मैंने कहा नहीं नहीं ये तो होगा ही अब। अब देखा कि जब मार वार पढ़ने वाली बात नहीं है तो थोड़ा सा और हम कड़क हो गए, नहीं नहीं जी हम तो आर्ट्स ही लेंगे। तो ये नहीं कहा, लेकिन इतनी हिम्मत नहीं आ पाई कि मैं आर्ट्स इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं इस फील्ड में जाना चाहता हूँ।
जी, जी।
तब तक भी हिम्मत इतनी तक तो हुई कि आर्ट्स लूँगा, लेकिन ये हिम्मत नहीं हो पाई। अगेन यहीं पे मैं ये बात करता हूँ कि हमारी परवरिश वाला जो मामला है ये यहाँ पर बहुत काम करता है। और मुझे एक बात यहाँ पर जो बहुत खराब लग रही थी कि यार मेरा परिवार या आ, मेरा बैकग्राउंड मुझे यहाँ पे इतना सपोर्ट नहीं कर रहा है कि मैं अपनी बात बोल पा रहा हूँ। पर आज मुझे वो चीज़ समझ आती है कि वो बात, मतलब वो ऐसा माहौल क्यों था, क्योंकि उसका इफेक्ट जब मैं मुंबई आया तो यहाँ पर पड़ा, क्योंकि जो हमारी पूरी परवरिश थी हम उसी माइंडसेट के साथ यहाँ आए थे, लेकिन यहाँ आने के बाद देखा कि काम एक अलग तरीके से हो रहा है।
हम्म।
बेसिकली जब हम बाहर होते हैं एक माइंडसेट होता है, जब हम बाहर से इंडस्ट्री देखते हैं एक माइंडसेट होता है जो वर्किंग माइंडसेट होता है, काम करता है, जो काम करने वाला दिमाग के साथ आप जब जुड़ते हैं, बाहर से आप कुछ भी सोच लें, कुछ भी ख्याली पुलाव बना लें, उनसे आपका कुछ भला होने वाला नहीं है, ये तो आपको बाद में पता चलता है। खैर ये सारी चीजें हुई और फिर आगे हुए, फिर थोड़ी सी पढ़ाई हुई, फिर उन्होंने कहा कि और तुम इस फील्ड में इसलिए जाना चाह रहे हो क्योंकि तुम कुछ और नहीं कर पाओगे।
जी।
तो मैंने कहा ठीक है, मैं कुछ और नहीं कर पाऊंगा, आपको ऐसा लग रहा है। तो उस पर कंप्यूटर हार्डवेयर काफ़ी पॉपुलर हो रहा था कि कंप्यूटर हार्डवेयर एंड नेटवर्किंग कर लो तो जॉब तो मिल ही जाती है, या नहीं होगा तो मतलब ये सारी चीज़ें हो रही थी।
जी।
तो मैंने उन्हें कहा कि मैं कंप्यूटर हार्डवेयर कर लूँगा, कंप्यूटर हार्डवेयर कर लिया। तो उन्हें लगा कि नहीं नहीं जी ये, ये मतलब मैंने कहा ये देखो मैं पढ़ाई से बचना चाहता हूँ इसलिए इसमें नहीं जाना चाहता हूँ, मैं इसमें जाना चाहता हूँ क्योंकि मैं इसी में जाना चाहता हूँ, मैं बाकी और जगह पे दिल लग नहीं पाएगा, काम हो नहीं पाएगा।
जी, जी। जी।
तो उनकी चिंता इस बात को लेकर थी कि बेटा अगर आप मुंबई जाओगे तो हमारा घर तो छोड़ो, पूरे गाँव, पूरे मतलब वहाँ से कोई है ही नहीं, तो आपको सपोर्ट कुछ नहीं मिल पाएगा वहाँ।
जी।
और क्योंकि अब ये बात समझ आती है कि उनका दिमाग इस बात से था, जब कई बार हमें लगता है ना कि माँ बाप समझ नहीं पाते, ऐसा नहीं है समझ नहीं पाते, क्योंकि उन्हें इस बात की चिंता थी कि यार हमने इसे बचपन से जो जो परवरिश दी है वो तो वहाँ काम आने वाली नहीं है।
जी, जी। हुँ। जी। हुँ, हुँ।
अल्टीमेटली उन्हें ये बात तो दिमाग में थी, तो आ, उन्हें था कि वहाँ जाओगे कौन सपोर्ट करेगा, कैसे होगा, आप किसी को जानते नहीं हो, आ, और कैसे होगा, क्या होगा, तो नहीं नहीं अब तो हो ही जाएगा, मैं कैसे भी करके जाऊंगा।
हुँ। हुँ।
तो बड़ी इस यहाँ से फिर धीरे धीरे एक विद्रोही किस्म का चीजें हुई कि नहीं नहीं मुझे करना ही है, मुझे करना ही है।
जी।